Hi, I am your friend. My name is Devu Brotha Rai and here we will learn how to speak English fluently. कुछ simple grammatical rules को practice करके हम किस तरह से fluently English भोल पाएंगे उसी की चर्चा करेंगे हम लोग यहापे. आज हम लोग सेखेंगे simple present में जो sentence हम लोग कहते हैं उसे किस तरह से English में बोले. बरतमान के sentence को हम दो तरह से व्यक्त कर सकते हैं जैसे कि I help, I am helped. साधारन से बरतमान के जो sentence है वो भी दो तरह का होता है. जैसे कि मैं कह सकता हूँ I help, इसका अर्थ मैं साधा करता हूँ तुमारी या किसी और की. और ये भी कह सकता हूँ I am helped, इसका अर्थ है मुझे मदद की जाती है किसी के दुवारा, तुमारे दुवारा है या तो किसी और के दुवारा. पहले प्रकार का sentence को हम लोग active sentence कहते हैं, जिसमें subject खुद काम कर रहा है, जैसे कि यहाँ पर मैं खुद सायाता करता हूँ, सायाता वाला काम मैं ही करता हूँ, लेकिन दूसरी sentence पर जब हम कह रहे हैं I am helped, यहाँ पर subject आई है, लेकिन subject कोई काम नहीं कर रहा है, काम किसी इस बक्त के लिए सच है, इस तरह के sentence को simple presentance में हम व्यक्त कर सकते हैं, या तो active form में, या तो passive form में, जब subject खुद काम करेगा, तो यह active sentence होगा, subject के बाद सिधा भार्ब का प्रोयोग होगा, और जब passive होगा, subject खुद निश्क्रिया है, उसे वो काम नहीं कर रहा है, लेकिन उसके ओपर काम का परिणाम आ रहा है, तो passive form में लिखा जाएगा, या तो बोला जाएगा, जैसे की subject उसका बाद भी वर्ब, M is our, उसका बाद में भार्ब का पर्स्ट पार्डिसपल, फिर by का पार्ट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, आज की paper से मैं दो तिन sentence परके सु ना था हूँ, SSLV is designed to carry payloads in the 500 kg range, it is expected to transport nano and micro satellites into orbit, the first demonstration is scheduled for mid 2019, SSLV को design किया गया है 500 kg range तक जाने के लिए carry loads लेके, ये प्रताशा किया जाता है, कि ये nano and micro satellites को orbit में छोड़ेगा, और पहला प्रदर्शन निधारित किया गया है, 2019 के बीच में, तो ये सारे sentence में सब काम को कर रहा है, जो satellite mission को नियंतुद करता है होगी, वो पसंद करती है, she likes, वो किसे पसंद करती है तुमें, she likes you, उसे पसंद किया जाता है, she is liked, she is liked by someone, you or someone else, subject एक वेक्ति होने से, I or you को छोर के कोई दुसरा, तो फिर भार्ग का साथ येस का प्रोग होगा, जैसे की, she likes, राम, likes, he goes, she goes, etc. If you like, then please subscribe and share so that I can make more videos for you. Thanks for listening and watching this video.